जन्म कुंडली के जिस भी भाव में लग्नेश स्थित होता है, प्रथम भाव स्वामी जिस भी भाव में स्थित होगा, उस भाव के फलों का प्रभाव उसके जीवन पर पूरा ज़िंदगी रहेगा। व्यक्ति की रुचि उस भाव से संबंधित फलों में देखी जाएगी। अब नवम भाव को लें तो कुंडली का सबसे बली भाव है, धर्म त्रिकोण भाव है, पूरी कुंडली का सबसे इम्पोर्टेंट भाव है। ये भाग्य देखा जाता है, यहाँ से धर्म देखा जाता है, संस्कार देखे जाते हैं, आदर्श नैतिक मूल्य देखे जाते हैं। एक अच्छी स्थिति में विराजमान लग्नेश नवम भाव में शुभ ग्रहों की दृष्टि में हो, शुभ ग्रहों के साथ स्थित हो, उच्च अवस्था में हो, तो ये लग्नेश जो है, ऐसा व्यक्ति जो है बहुत भाग्यशाली माना जाता है। धार्मिक होता है, धार्मिक क्रियाकलाप में रुचि रखता है, जीवन भर अपने पिता से लगाव रखता है, गुरु के प्रति आदर रखता है, शिक्षित होता है, हायर एजुकेशन में उसका जो है वो रुझान होता है, जीवन को अच्छे तरीके से जीने वाला होता है, क्योंकि नवम में लग्नेश का होना राजयोगकारी होगा। लेकिन अगर लग्नेश नवम भाव में पीड़ित अवस्था में आ जाए, मान लीजिए कि कोई पाप ग्रहों के साथ स्थित हो जाए, नीच अवस्था में आ जाए, कोई पाप ग्रह उसको देख रहा हो उस भाव में, तो फिर ऐसी कंडीशन में पिता से उस व्यक्ति का कोई लगाव नहीं होगा। लगाव होगा तो पिता से कुछ मिलेगा नहीं। जीवन में भाग्य को बनाने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ेगा। एक आम जीवन बिताने वाला व्यक्ति हो सकता है। धर्म से ऐसा व्यक्ति विमुख हो जाएगा, धार्मिक कार्यों में इसकी कोई रुचि नहीं होगी। तो इस स्थिति में जब लग्नेश नवम भाव में आ जाए और अशुभ स्थिति में हो, तो शुभ फलों की प्राप्ति के लिए क्या करना चाहिए, व्यक्ति को धार्मिक कार्यों पे ज़्यादा जो है फोकस करना चाहिए। अपने जीवन में धर्म, पाठ, पूजा, धार्मिक क्रियाकलाप में रुचि रखनी चाहिए और इसके साथ साथ गुरुजनों का आदर करना चाहिए, अपने पिता का दिल नहीं दुखाना चाहिए, जिससे भाग्य भाव में स्थित लग्नेश की स्थिति मजबूत होगी और उस व्यक्ति को नवम में भाग्य से जुड़े हुए जो जितनी भी चीज़ें हैं उस व्यक्ति को बहुत आसानी से प्राप्त हो पाएंगी और एक केंद्र त्रिकोण राजयोग भी पूरी तरह से फलीभूत होगा।